आज मैं लेकर आई हूँ मसाले वाली फ्राई मिर्च, जो खाने का स्वाद आपका दोगुना कर देगा। तो चलिए इसको कैसे बनाते हैं, रेसिपी शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, Rani kitchen में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हरी मिर्च लेंगे, अच्छे तरीके से धोकर कपड़े से पोंछ लेंगे और इस तरह से चीरा लगा देंगे। तो हमने देखिए इसका डंठल नहीं तोड़ा है, आप चाहें तो इसका डंठल तोड़ के भी इस तरह से चीरा लगा सकते हैं। तो इस तरह से बीच में जैसे हम फाड़ लेंगे तो ये देखिए चाकू के हेल्प से सारे मिर्च को इसी तरह से तैयार कर लेना है। मसाला में हमने यहाँ पे सौंफ लिया है, सरसों, अजवाइन और सूखी लाल मिर्च को थोड़ा सा रोस्ट करके इसका पाउडर बना लेंगे।
हमने और इसको अच्छे से रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करने के।
और ये देखिए पाउडर भी बन के रेडी हो गया है। गैस पे रख दिया है हमने कढ़ाई और इसमें डाल देंगे सरसों का तेल, क्योंकि मैं सरसों के तेल में ही इसको बनाने वाली हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है और दो मिनट के अंदर झटपट से ये बन के तैयार हो जाता है। ज़्यादा समय नहीं लगता है इसको बनाने में। तो आप एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल दीजिए इसमें। जो पिसा हुआ मसाला हमने लिया था उसको डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है, हींग डाल दिया है। हींग ज़रूरी है इसमें डालना, अच्छा टेस्ट आता है इसमें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है हमने, थोड़ा सा हमने चाट मसाला डाल दिया है और इसमें डाल देंगे जो हरी मिर्च काट के रखी थी। बस इसको डाल करके थोड़ी देर साथ ही में तेल के इसको चलाते हुए हमें भून लेना है और थोड़ा सा स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दीजिए। जल्दी से गल जाता है और नहीं गले तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा अगर जो सॉफ्ट मिर्च खाने वाले होते हैं तो सॉफ्ट हो जाता है बिल्कुल। बहुत लोगों को कड़ा मिर्च नहीं पसंद होता है, मुझे तो सॉफ्ट ही मिर्च पसंद होती है। तो इस तरह से देखिए थोड़ा सा पहले भून लेंगे, इसके बाद ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की हर जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पे देखिए हमने पानी थोड़ा सा ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से हमें भून लेना है जब तक ये सूखा ना हो जाए बिल्कुल, क्योंकि जब सूखा हो जाएगा फ्रेंड्स पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो आप इसे एक हफ्ता तक मिर्च को खा सकते हैं, बनाकर आप रख लीजिए और इसको एक हफ्ते तक एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मिर्च बनती है। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप खटाई भी इसमें पीस करके डाल सकते हैं। तो ये लीजिए हमारा टेस्टी सा मिर्च फ्राई तैयार है। तो आप भी इस तरह से बना करके रख लीजिए और, और खाने के साथ आप इसको एंजॉय करिए। धन्यवाद।